हेलो बेटा, आज इस वीडियो में हम ये क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। स्टेटमेंट क्या है? Find the point on the curve at which tangent is this, ठीक है। ये मेरे पास एक कर्व की इक्वेशन है, मैंने इस कर्व के ऊपर उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं। यहाँ अगर मैं उस पॉइंट पे टेंजेंट कंसिडर करूँ तो उसकी इक्वेशन ये हो, ठीक है। क्लियर है जी? तो बेटा हमें क्या मालूम कि ऐसा कौन सा पॉइंट है जिस पे अगर मैं टेंजेंट कंसिडर करूँगा तो वो ये वाली टेंजेंट बनेगी। तो मैं अपनी मर्ज़ी से बेटा मान लूँगा कि ए एक ऐसा पॉइंट है जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं अल्फ़ा कॉमा बीटा, अगर मैं उस पर टेंजेंट कंसिडर करूँ तो उसकी इक्वेशन ये रहेगी, ठीक है। तो जैसे मान लो कि इस कर्व का जो ग्राफ है, जो स्केच है, वह कुछ इस तरह है, जस्ट इमेजिन, ठीक है। और ये उस पर एक ऐसा पॉइंट है जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं अल्फ़ा कॉमा बीटा, ठीक है। अगर मैं इस पॉइंट पे टेंजेंट कंसिडर करूं इस कर्व के ऊपर, ठीक है, तो वो जो टेंजेंट रहेगी उसकी जो इक्वेशन होएगी वो ये वाली होएगी, ठीक है, जो आपके सामने है, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा मैं लिखता हूँ let A having coordinates alpha comma beta be the point on the curve at which tangent is y is equals to 3x minus 11, ठीक है। तो ये कौन सा पॉइंट है यहाँ पे मेरे को पहले इलेबोरेट करना पड़ेगा, ठीक है। अभी देखो बेटा मेरे पास इस टेंजेंट की इक्वेशन गिवन है, ठीक है। इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, that is three x minus y minus eleven equals to zero. तो ये मेरे पास टेंजेंट की इक्वेशन है बेटा, ये ये मेरे पास जर्नल फॉर्म में इक्वेशन है, ठीक है। आपने स्टडी किया होगा equation of a line in general form last year, जब आपने स्ट्रेट लाइन चैप्टर डिस्कस किया था ना प्लस वन क्लास के अंदर, तो वहाँ पे बेटा आपने equation of a line study किया हुआ है जर्नल फॉर्म में। वो क्या होती है? वो होती है a x plus b y plus c equals to zero, ठीक है। तो ये वाली जो मेरी गिवन इक्वेशन है इसको मैंने जर्नल फॉर्म में एक्सप्रेस कर दिया है, ठीक है। अभी देखो बेटा मैंने क्या करना है, देखो बेटा मेरे पास टेंजेंट का इक्वेशन गिवन है, तो मैं यहाँ से बेटा टेंजेंट की स्लोप निकालूंगा, ठीक है, जो फॉर्मूला मैंने प्लस वन क्लास में सीखा है। अभी आपने प्लस टू क्लास के अंदर भी एक फार्मूला सीखा है जिसकी हेल्प से आप टेंजेंट का स्लोप निकालते हो, ठीक है। तो मैं दोनों फार्मूले यूज़ करूँगा, एक प्लस वन क्लास का फार्मूला और एक दूसरा प्लस टू क्लास का फार्मूला, ठीक है। तो पहले हम वो यूज़ यूज़ करते हैं दोनों फार्मूलेज। तो अभी मेरे को टेंजेंट का क्या स्लोप है अभी मेरे को नहीं मालूम, ठीक है। तो मैं इसका स्लोप मान के चलता हूँ कि इसका स्लोप m है, ठीक है। तो जहाँ पे मैं मेंशन करता हूँ let small m be the slope of tangent. आप यहाँ पे गिवन बोर्ड भी मेंशन कर सकते हो, गिवन टेंजेंट, ठीक है। तो बेटा देखो टेंजेंट की, टेंजेंट का जो इक्वेशन है वो मेरे पास है three x minus y minus eleven equals to zero, ठीक है। तो इक्वेशन जो है वो जर्नल फॉर्म में है, तो अगर जर्नल फॉर्म में इक्वेशन हो, ठीक है, टेंजेंट की, तो बेटा स्लोप निकालने का फॉर्मूला क्या आता है, minus coefficient of x upon coefficient of y, ठीक है। तो अभी देखो x का कॉफिशिएंट क्या है मेरे पास थ्री और y का कॉफिशिएंट क्या है मेरे पास माइनस वन। तो अभी माइनस के साथ माइनस कैंसिल हो जाएगा, सिंपली क्या आ जाएगा थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे टेंजेंट का स्लोप है। ओके बेटा, ठीक है। अभी एक फार्मूला आपने और भी स्टडी किया है, ये वाला जो फार्मूला मैंने यूज़ किया है ना, ये बेटा प्लस वन क्लास के अंदर सीखा था आपने। अभी मैं फार्मूला यूज़ करूँगा जो मैंने प्लस टू क्लास के अंदर सीखा है, ठीक है। उसमें क्या आता है, स्लोप किसके इक्वल होता है, जो हमारे पास कर्व की इक्वेशन होती है ना, उसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, ठीक है। बाद में क्या करते हैं हम, जिस पॉइंट पे हम टेंजेंट ले रहे हैं वो पॉइंट की वैल्यूज़ इसके अंदर सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। अभी जो हम टेंजेंट कंसिडर कर रहे हैं वो बेटा पॉइंट है हमारे पास अल्फ़ा कॉमा बीटा, उसके कोऑर्डिनेट्स। तो x की वैल्यू मैंने अल्फ़ा सब्स्टिट्यूट करनी है और y की वैल्यू बेटा मैंने बीटा सब्स्टिट्यूट करनी है। तो अभी इस ये वैल्यू निकालने के लिए मेरे को गिवन जो मेरे पास कर्व है उसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो गिवन कर्व की इक्वेशन है मेरे पास x cube minus twenty four x plus five, ठीक है। तो अभी इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, ये आ जाएगा d y upon d x is equals to three x square minus twenty four और फाइव कांस्टेंट है उसकी ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है, डिफ्रेंशिएशन। अभी ये वैल्यू मैं यहाँ पे सब्सिट्यूट करता हूँ ऊपर, तो मेरे पास क्या आएगा, मेरे पास आएगा m is equals to three alpha square minus twenty four, ठीक है। अभी देखो बेटा मेरे पास m की वैल्यू क्या है, मेरे पास m की वैल्यू है थ्री, तो ये वाली वैल्यू मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा, तो मेरे पास ये आ जाएगा three is equals to three alpha square minus twenty four. अभी बेटा माइनस ट्वेंटी फोर इधर आके क्या आएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, ये बेटा बन जाएगा twenty seven is equals to three alpha square. बेटा थ्री इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाके क्या आएगा, डिवाइड होएगा, तो ये आ जाएगा nine is equals to alpha square. तो बेटा यहाँ से अल्फा की वैल्यू आएगी plus minus under root nine.
तो बेटा मेरे पास आ जाएंगी अल्फ़ा की दो वैल्यूज़, एक आ जाएगी प्लस थ्री और दूसरी आ जाएगी माइनस थ्री, ठीक है। अभी बेटा मेरे को बीटा की वैल्यू भी चाहिए। अभी देखो ऐसा है बेटा, जो पॉइंट ए है हमारे पास, ठीक है, वो बेटा देखो टेंजेंट के ऊपर लाई कर रहा है, ठीक है, ये पॉइंट टेंजेंट के ऊपर है, तो बेटा ये मेरे पास टेंजेंट की इक्वेशन है। अगर ये वाला पॉइंट टेंजेंट के ऊपर है तो बेटा टेंजेंट की इक्वेशन को क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। अभी इसको उसके अंदर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे आपने लिखना है since point A having coordinates alpha comma beta lies on given tangent, therefore it satisfy its equation, ठीक है। तो बेटा x की जगह पे अल्फा और y की जगह पे बीटा सब्स्टिट्यूट करना है, तो ये मेरे पास क्या बन जाएगा, beta is equals to three alpha minus eleven, ठीक है। तो अभी मैं सबसे पहले अल्फ़ा की वैल्यू यहाँ पे, अ, थ्री सब्स्टिट्यूट करता हूँ, तो ये बेटा मेरे पास क्या बनेगा, बीटा की वैल्यू क्या आएगी मेरे पास, ये आ जाएगा, अ, नाइन माइनस इलेवन और ये आ जाएगा माइनस टू। तो एक मेरे पास पॉइंट आ जाएगा थ्री कॉमा, उसके कोऑर्डिनेट्स होंगे थ्री कॉमा माइनस टू, ठीक है। अभी नेक्स्ट बेटा मैं अल्फ़ा की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करता हूँ माइनस थ्री, तो ये मेरे पास आएगा, बीटा की वैल्यू आएगी बेटा माइनस नाइन माइनस इलेवन, ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी। जो दूसरा पॉइंट रहेगा वो मिलेगा मेरे को माइनस थ्री और माइनस ट्वेंटी। तो इस कर्व के ऊपर मेरे पास दो पॉइंट ऐसे हैं जिन पे अगर मैं टेंजेंट कंसिडर करूं तो उस टेंजेंट की जो इक्वेशन बनेगी वो ये वाली बनेगी बेटा। तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट भी है, इसको प्लीज़ ध्यान से समझना, ठीक है। अभी बेटा हमारा जो एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का जो फर्स्ट एप्लीकेशन था टेंजेंट्स एंड नॉर्मल्स, वो भी हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो अभी हम नेक्स्ट एप्लीकेशन स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, ठीक है बेटा।